Hello guys and welcome back to my channel. अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल के आइकन को ज़रूर से प्रेस करना शायद, और साथ ही साथ आपको शेयर ज़रूर करना है इस video को ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक ज़रूर से करना है video को। तो इस video में हम बात करने वाले हैं यूपीपीएससी के बारे में और इसका नोटिफिकेशन कब आएगा और कब इस, इसकी एक्सपेक्टेड डेट्स हैं एग्ज़ाम की और इसका पैटर्न क्या रहने वाला है और इसके क्या परिणाम होंगे जो ये हुआ है चेंज, ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो लास्ट तक ज़रूर बने रहना, स्किप ज़रा भी मत करना, आप फास्ट फॉरवर्ड करके video को देख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें कि इसका नोटिफिकेशन कब आने वाला है, ठीक है। तो मैंने आपको पिछली video में ही आपको बताया था, उसी चीज़ पे फिर भी मैं कायम हूँ और वैसा ही कंफर्म ये हो चुका है कि ऐसा ही होने वाला है, ठीक है। और वो मैंने आपको क्या बताया था, वो मैंने ये बताया था कि जनवरी के लास्ट तक आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, यानी 2024 के जनवरी के लास्ट तक आपको नोटिफिकेशन इसका देखने को मिलेगा और फरवरी के लास्ट तक इसका जो है एप्लीकेशन करने के लिए, अप्लाई करने के लिए, एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए टाइम आपको मिलेगा पूरी फरवरी। तो ये रहने वाला है, यानी जनवरी के लास्ट में आपको इसका नोटिफिकेशन यूपीपीएससी एई का देखने को मिलेगा, जिसमें विभिन्न पोस्ट रहने वाली हैं, 350 400 के आसपास मिनिमम पोस्ट रहने वाली हैं इसमें, ठीक है। ये है। इसके अलावा जो है इसका पैटर्न जो होने वाला है, ठीक है, पैटर्न जो होने वाला है अब आप कह सकते हैं कि लगभग लगभग वो फाइनलाइज हो चुका है। मैंने आपको बताया था, काफ़ी कमेंट भी आए थे कि क्या सर इसमें जो है चेंज होगा, तो मैंने आपको बताया था कि अभी जो है फाइनलाइज नहीं हुआ है, लेकिन इतना तय है कि ऑब्जेक्टिव ही पैटर्न रहने वाला है। और वही चीज़ अब सामने आ रही है कि इसके प्री, मेन और इंटरव्यू, ठीक है, तीन स्टेजेस रहने वाली हैं। प्री, मेन और इंटरव्यू तीन स्टेज रहेंगी और प्री ऑब्जेक्टिव होगा, मेंस भी ऑब्जेक्टिव होगा, उसके बाद इंटरव्यू होगा आपका फाइनल, ठीक है। तो ये रहने वाला है इसमें पैटर्न। और इसका जो एग्ज़ाम डेट है, ठीक है, वो आपके नए कैलेंडर में बताई जा सकती है और नया कैलेंडर आप मान के चल सकते हैं कि एक दो दिन में या फिर बीस बाईस तक मैक्सिमम आपको आयोग की तरफ से नया कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा, जिसमें विभिन्न परीक्षाओं की आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, यूपीपीसीएस वगैरह के नोटिफिकेशन और उसके प्री और मेन की डेट्स के बारे में बताया जा सकता है, यूपीपीएससी एई के बारे में उसके कैलेंडर में बताया जा सकता है। और अगर नहीं भी बताया जाता है तो मैं आपको बता रहा हूँ लगभग लगभग ऐसा ही होने वाला है कि इसका जो प्री का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, पहला नोटिफिकेशन आएगा जनवरी के लास्ट में, फरवरी में अप्लाई करेंगे और इसका जो एग्ज़ाम होगा प्री का, यानी यूपीपीएससी एई प्री, ठीक है, वो होगा मई लास्ट से जून के फर्स्ट वीक में, यानी मई के लास्ट में हो सकता है या जून के प्रथम सप्ताह यानी फर्स्ट वीक में हो सकता है, ठीक है। इसी तरीके से U P P S C A E का जो मेंस एग्ज़ाम होगा वो होगा अक्टूबर के लास्ट वीक में, ठीक है, अक्टूबर के लास्ट वीक में होगा ये मेंस का एग्ज़ाम यूपीपीएससी का, ठीक है। और उसके बाद एक से डेढ़ महीने के अंदर अंदर आपका इंटरव्यू करा लिया जाएगा। मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बता दी है, ठीक है, ऐसा ही ये होने वाला है। इसको आप जो है इसी के हिसाब से अपनी तैयारी कर सकते हैं। अब इसका जो पैटर्न चेंज हुआ है तो इसका कहीं ना कहीं जो इम्पैक्ट है वो यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक लेक्चरर की भर्ती पर भी पड़ सकता है, ठीक है। अगर यूपीपीएससी पॉलिटेक्निक लेक्चरर की भर्ती यूपीपीएससी से ही आती है, नए बोर्ड, नए शिक्षा बोर्ड से नहीं आती है, तो आप मान के चलिए कि उसमें भी ऐसा थोड़ा सा पैटर्न रह सकता है कि प्री होगा, फिर मेन होगा और फाइनल आपका इंटरव्यू होगा। लेकिन अभी ऐसी कोई फाइनल इन्फॉर्मेशन नहीं है कि पॉलिटेक्निक लेक्चरर में भी ऐसा ही होगा, लेकिन संभवतः ऐसा किया जा सकता है क्योंकि एई और पॉलिटेक्निक लेक्चरर की भर्ती में ज़्यादा अंतर नहीं है, लगभग सेम ही सिलेबस है, सेम पैटर्न है और बिल्कुल सेम ही लेवल रहता है एग्ज़ाम का, ठीक है। तो ऐसा उसमें हो सकता है। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन मुझे मिलेगी मैं आपको बताऊंगा। तो इसी तरह के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में।